ये जो देख रहे हैं आप ये असल में महल आपको लग रहा है लेकिन है नहीं बहुती खुबसुरत महल जहां पिक्चर प्रेम रतन धन पायो की शूटिंग हुई थी बहुती फेमस मुवी सलमान खान और सोनम कपुर की प्रेम रतन बंधन पायो उसकी ही महल का भीतर का आप देख रहे हैं पूरा का पूरा ये सेट है बहुती खुबसुरत ऐसा लगी नहीं रहा है कि ये महल नहीं है बहुती खुबसुरत यहाँ पे बहुत सारे मुवी के सेट आप को दिख जाएंगे और मैं आपको जो दिखा रही हूँ वो है एंडी फेम स्टूडियो करजत में मुंबई के पास है ये बहुत सारी फेमस मुवी की शूट यहाँ पे हुई है कौन बनेगा करणपती का पहला शूट भी यहीं हुआ था तो चलिए इस शुरुआत से देखते हैं यह है इसका एंट्रेंस में गेट और यहाँ से इसकी एंट्री होती है पार्किंग के लिए भी काफी अच्छी हैं आप यहाँ अपने फेवरिट मुवी के साथ कड़े होकर अपने पिक्चर भी ले सकते हैं धीरी धीरे हम लो बढ़ रहे हैं जोधा अग्बर के सेट पे फेमस जोधा अकपर कौन नहीं याद करता हैं यह है उसका सेट और हम लोग अभी बीतर चल रहे हैं सेट के बीतर जहां पर की आपको दिखेगा अकबर जहां बैठते थे वहां का शूट जोधा जहां रहती थी वहां का शूट यह जो एरिया है यह देख रहे हैं यह CST Bombay Station का एक डुप्लिकेट बनाया हुआ है ताकि शूट के डिमांड पर यहां पर शूट किया जा सके काफी कुछ CST Station से मिलता जूलता है और यह दोनों साइड आपको दिल्ली के कनाट प्रेस की तरह लगेगा तो जिस पिक्चर में डिमांड होता है वहां का शूट होता है और यह दूर से दिख रहा है जोधा अकबर के किले का दिवाल तो हम लोग इसमें एंटर करेंगे क्योंकि सबसे बड़ा एरिया जोधा अकबर का ही है बहुत ही खूबसूरा सबसे अच्छी बात है यह पूरा एंडे फिल्म स्टूडियो बहुत ही सुन्दर मेंटेन है स्टाप काफी हेलफफुल है और यह देखिए हम लोग एंटर कर चुके दाहिने साइड में आपको अकबर का सेट मिलेगा जहां अकबर बैठते थे बाय साइड में जोधा जहां रहती थी मदल के भीतर उस महल का पार्ट मिलेगा देखिए कितनी खुबसूरती से मेंटेन क्या हुआ है तो जो भी मुवी में इंटरेस्टेट हों जिसको मुवी अच्छी लगती हो जरूर एक पर यहां देखने आएं स्टूडियो में चारो तरफ घर और महल बने हैं जो की बहुत ही खुबसूरती से बने हैं और जादा तर यह पी-ओ-पी या प्लाई के बनाए गये हैं बहुत सारी फेमस मुवी जोधा अकबर, पानीपद, बाजी राव मस्तानी, गौड़ फादर, प्रेम रतन धन पायो, जोधा अकबर जैसी बहुत सारी मुवी के शूट हुई है देखे कितने बड़े गंपती, बहुत ही खुबसूरत गंपती हर तरह के सेट यहां मिल जाते, कहीं जेल खाना है, तो कहीं अदालत है, तो कहीं पे प्रेम रतन धन पायो मुवी का बहुत ही पॉपलर स्पोर्ट, यह सब को याद होगा, कि शूट भी यहीं पे हुई थी और यह आज भी बहुत ही खुबसूरत है, और बहुत ही अच्छे तरह से मेंटेंग किया हुए है, आप भी देखिए, जैसा लगता ही नहीं कि यह महल के बीतर का पार्ट नहीं है, बहुत ही खुबसूरत सेट, यहां तो आकर मज़ा ही आ गया, ऐसे लगा कि शायद यह कलकाई बना हो, इतनी सुन्दर काच की दिवारें, शैंडिलियर्स, लाइट्स, लैम्ड, सभी बहुत खुबसूरत हैं, बहुत बड़े एरिया में यह रहा पानीपत की शुटिंग जहां पे हुई थी, वैसे तो बहुत सारे पिक्चरों की शूट हुई है, लेकिन पानीपत अभी ज्यादा मशूर हो रखा इस शूट के लिए, गौड़ फादर की शुटिंग यहां पे हुई, मनी करनिका की शुटिंग यहां पे हुई, तो चलिए मैं चलती हूं महल के भीतर, और देखे कितना खुबसूरत महल है, लगली सारे लाइट्स जले हुए थे, अभी हम लोग बहुत लेट पहुचे थे, फिर भी सभी लाइट्स स्टाफ लोगों ने जला लिया था, पॉम कुन से पिक्चर का शूट हुआ है यहां प आपका नाम क्या हुआ भी है, मिलिन का दमाज है, यहीं पे मैंने एक साइड में स्टाफ ने दिखाया चूला, अब यह किस चीज में शूट हुआ था पता नहीं, लेकिन पुराने स्टाइल में चूले में जैसे खाना बनाते थे, उस तरह से यह महल के एक साइड में बना ह हुआ था, तो चलिए निकलते हैं पानीपत के महल से बाहर, और यह जगर जगर बहुती विशाल हाथी के, एक्चुल हाथी के साइड के हाथी बने वे, और हम लोग अब आगे बढ़े, किसमत अच्छी थी, इलेक्ट्राणी के गारी मिल गई थी, और वो हमें गुमाने यह पुराने तरह, पुराने जमाने में जैसे रहते थे, उस तरह के घर बने हुए हैं, और इसके भीते से एक राज निकलता है किले का रास्ता, यह देखिए, यहाँ पे हर तरह के औजार रखे हुए हैं, धनुश, बान, कवच, और इसके बाहर ही बहुती खुबसूरत सा गाउं है, मिट्टी और प्लाई से बना हुआ, बॉनसुन का समय इसलिए देखने में भी बहुत खुबसूरत लग रहा है हर चीज और किती साफ सुत्री ये जगह है ये देखिए, रायगर का फोर्ट बना हुए है, गाउं बना हुआ है, कुछ गाउं के घरों को, आपने दे जाए, तो बहुत ही खुबसूरत है, ऐसा नहीं कि मेंटेन नहीं है, मेंटेन भी अच्छे से है, बस यहां घूमने के लिए दिन भर चाहिए, पूरा दिन चाहिए, आप सुबह आ जाईए, खाना पिना का सामान लेके, और आराम से घूमने, देखने लाइक बहुत सारी च और बहुत इंपोर्टेंट बात, मेरा वीडियो अच्छा लगे, तो लाइक शेर सब्सक्राइब कीजिएगा, और जो पहले से सब्सक्राइब के लिए बहुत बहुत थैंक यू, रेका ब्लॉग लाइफ के तरफ से, थैंक यू, नमस्च्राइब।